नमस्कार दोस्तों, मैं Bhuvan Bhandari easy trading tips में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम इस वीडियो में how to trade inside bar candlestick pattern यानी inside bar का परफेक्ट सिग्नल को कैसे पहचानना है और inside bar candlestick pattern पर परफेक्टली कैसे ट्रेड करना चाहिए ये सीखेंगे। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी ऑन कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Inside bar यानी inside bar के लिए एक बार के अंदर दूसरा बार होता है, यानी इसके inside में, कंप्लीटली इसके inside में होता है तो उसे हम inside bar कहते हैं। ये एक बाई का सिग्नल है। ये हर जगह आपको सिग्नल नहीं लेना है। जैसे यहाँ पर ट्रेंड नहीं था, ऐसे जगह आपको बहुत inside bar मिल सकते हैं, लेकिन वैसे में हमें ये inside bar नहीं देखना है। हमें inside bar बाई के लिए आपको यहाँ पर कुछ बड़े-बड़े ग्रीन कैंडल्स होने चाहिए। मार्केट तेजी से ऊपर जा रहा होता है, बड़ा कैंडल बनने के बाद एक छोटा सा रेड कैंडल बनता है जो कंप्लीटली इसके inside होता है। ये जो ग्रीन कैंडल है कंप्लीटली इसके inside होता है। ये जो इसका हाई है इसके ऊपर इसका हाई नहीं जाना चाहिए, इसका हाई से छोटा होना चाहिए और इसका लो से छोटा होना चाहिए। उसमें भी ये बहुत छोटा कैंडल होना चाहिए रेड में। ग्रीन के बाद एक रेड छोटा कैंडल बनता है जो कंप्लीटली इसके inside होता है। उसके बाद हम बाई का सिग्नल लेते हैं कैसे कंडीशन पर, वो कंडीशन हमें देखना है। सबसे पहले आपको यह देखना है कि ये जो inside bar हमें मिला है इससे पहले कुछ ग्रीन कैंडल्स तेजी से ऊपर जा रहा होना चाहिए बाई के लिए। अब ये बनने के बाद हम क्या करेंगे, दूसरा कैंडल का वेट करेंगे इसका हाई को क्रॉस करने का। इसका हाई है और इसका हाई दोनों पास ही होंगे, तो इसका हाई को जब ये क्रॉस करेगा, हमारा यहाँ पर इसका हाई को क्रॉस करते ही हमारा यहाँ पर बाई सिग्नल होगा। और एसएल इसके नीचे जो ये inside bar है इसका 50% तक का हमें एसएल रखना चाहिए और टारगेट ऐसे कंडीशन पर one is to one point five का टारगेट, मार्केट देखकर वन इस टू टू का टारगेट भी हम रख सकते हैं, लेकिन फास्ट एग्जीक्यूशन के लिए one is to one point five का टारगेट रखना है। लेकिन आपको ये कंफर्म होना है कि ये छोटा रेड कैंडल होना चाहिए ग्रीन, बड़ा ग्रीन के बाद, और उससे पहले भी कुछ ग्रीन कैंडल्स होने चाहिए। यहाँ पर बीच में रेड एक होता तो भी ठीक है, लेकिन कुछ कैंडल्स अप जा रहा होना चाहिए, ऊपर तेजी से जा रहा होना चाहिए। और ऐसे कंडीशन पर हमें यहाँ रेड कैंडल मिलता है जो कंप्लीटली inside होता है और नेक्स्ट कैंडल इसका हाई को ब्रेक करते ही हम यहाँ पर बाई सिग्नल लेंगे, इसका भी हाई को ब्रेक करना चाहिए। ये दोनों पास ही में होंगे क्योंकि ये क्लोज होते ही ये ओपन होता है छोटा कैंडल, तो इसका दोनों का हाई को क्रॉस करते ही हम यहाँ बाई करेंगे। Target one is to one point five का रखेंगे, इसका फिफ्टी परसेंट का एस एल रखेंगे। ये बाई सिग्नल के लिए हुआ। सेल सिग्नल के लिए ठीक इसका ऑपोजिट होगा। जैसे यहाँ पर एक परफेक्ट inside bar candle बना है, पहले मार्केट बेरिश होना चाहिए, नीचे तेजी से कुछ कैंडल्स देखिए यहाँ से तेजी से आए, कुछ कैंडल्स यहाँ पर कंसोलिडेट किए, उसके बाद बड़ा रेड कैंडल बना, उसके बाद छोटा सा ग्रीन inside bar जिसका लो इसके अंदर ही था, इससे नीचे नहीं था, और इसका जो हाई है इससे ऊपर नहीं था। ये बड़ा रेड के बाद एक छोटा सा ग्रीन कैंडल बना था। तो ऐसे कंडीशन पर यहाँ इसका लो को ब्रेक करते ही, ये जो लो है इसका ब्रेक करते ही, इसका डाउन को ब्रेक करते ही हमारा यहाँ पर सेल का ऑर्डर हम यहाँ पर लेंगे और जो एसएल होगा इससे थोड़ा सा ऊपर का, एटलीस्ट इसका 50 परसेंट होना चाहिए। 50 परसेंट से भी ये ऊपर इसका लेग है तो इसका लेग का थोड़ा सा ऊपर का हम यहाँ पर एसएल रखेंगे और target one is to one point five fast execution के लिए मार्केट बेरिश है, बहुत समय से लंबे ट्रेंड पर, डाउन ट्रेंड पर जा रहा है तो वन इस टू टू का भी हम टारगेट रख सकते हैं। कंडीशन देखकर उससे भी हम अधिक का टारगेट ले सकते हैं। इससे बेस्ट सिग्नल मैं सेल का आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। जैसे इसका टाइम फ्रेम हुआ ये पंद्रह मिनट्स में मैंने आपको दिखाया, पाँच मिनट्स और पंद्रह मिनट्स पर ही आपको ये सिग्नल फाइंड आउट करना है, वन आवर फोर आवर पर नहीं करना है, वो उतना काम नहीं करेगा। पाँच मिनट्स और पंद्रह मिनट्स पर हमें ये सिग्नल लेना है। जैसे यहाँ पर देखिए ये कम्प्लीटली बड़ा रेड कैंडल के बाद एक छोटा सा ग्रीन कैंडल बना, ऐसा डोजी टाइप का ग्रीन कैंडल बनना चाहिए जो इसके लो से ऊपर ही इसका लो होना चाहिए, बिल्कुल वैसे ही था। और हाई जो है इससे ऊपर जाना नहीं चाहिए, लेकिन ये इससे बहुत छोटा कैंडल बनना चाहिए, रेड से बहुत छोटा कैंडल बनना चाहिए। ये एग्जाम्पल के लिए मैं कंप्लीटली inside होने के लिए इसके हाई नहीं जाना चाहिए, इसके लो नीचे नहीं आना चाहिए, ये बोला। ये एक ग्रीन कैंडल बना, जैसे ही इसका लो को यहाँ पर ब्रेक करेगा हमारा सेल सिग्नल होगा, एस एल जस्ट इससे थोड़ा ऊपर का इसका 50 परसेंट तक का होगा। ऐसे में हमें यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका भी हमें यहाँ रेजिस्टेंस मिला है, तो ऐसे में ये ज़्यादा काम करता है। तो ऐसे सिग्नल बनने के बाद हम सेल सिग्नल लेते हैं, वन इस टू टू का टारगेट आप आराम से रख सकते हैं ऐसे कंडीशन पर आपको। जैसे यहाँ पर inside bar है, इसके लो के ऊपर ही है, छोटा सा ग्रीन कैंडल है, कुछ रेड कैंडल्स के बाद बना। ऐसे में यहाँ पर हमारा रेजिस्टेंस है, तो ऐसे में इसके थोड़ा सा ऊपर हाई का हम एसएल रखेंगे तो इसका भी रेजिस्टेंस आ जाएगा। तो ऐसे में हम वन इस टू टू का टारगेट आराम से ले सकते हैं। तो ये था आज का छोटा सा वीडियो inside bar पर हम कैसे आइडेंटिफाई करना है परफेक्ट सिग्नल और उस पर कैसे ट्रेड करना है।
ये ट्रेंड पर होना चाहिए। कुछ कैंडल्स नीचे जाने के बाद आप सेल सिग्नल ढूंढना चाहिए। यहाँ पर वहीं वहीं थे तो यहाँ पर आपको बहुत inside bar मिल सकते हैं, लेकिन ऐसे में नहीं देखना है। पहले शार्पली डिक्लाइन होना चाहिए, वहाँ पर आपको सेल सिग्नल ग्रीन छोटा सा कैंडल देखना है, या शार्पली अप ट्रेंड पर जाना चाहिए, वहाँ पर आपको बाई का सिग्नल के लिए रेड छोटा कैंडल देखना है। तो ये था आज का वीडियो। ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।